हलो दोस्तो नमस्कार केसे हैं आप स्वागत एक बार फिर से आपके अपनी यूटूब चैनल जी आर ओर्गेनिक्स में दोस्तो आज हम बताएंगे कि हम किस तरह से ओर्गेनिक सबजियां चत पर हुगाते हैं पूरा मैं वीडियो में बताने की कोशिस करूँगा कि किस तरह का हमारा सेट अप है किस तरह से में और्गेनिक सबजियां हुगाते हैं इसको किस तरह से पानी दिया जाता है और कौन कौन सी सबजियां होगा जाती है पूरा वीडियो मैं बैसिक से लेकर एडवांस तक डिटेल्स देने की कोशिस करूँगा इसमें हमारी यूनिट जिसकी लंबाई चोड़ाई उचाई सबी बातों के बारे में बात करेंगे सब कुछ इसके बारे में डिटेल्स से मैं का कोई इलाज नहीं होता है जैसे की कैंसर हुआ टीबी हुआ कैफी ऐसे बिमारियां हैं जिनका इलाज करना बहुत ही मुश्किल है और आजगर गंदे नाले की बहुत सारी पेस्टिसाइड वाली हम सबजीयां जो खा रहे हैं उसका दुर्स प्रबाव आपको आराम से आसानी से और्गेनिक वेजीटेबल्स ग्रो करता है इस सेटब में आप अपनी सीजनल सबजीयां होगा सकते हैं आसानी से पानी दे सकते हैं बिल्कुल इजी वे आप इसमें आसानी से काम कर सकते हैं बिल्कुल बहुत ही अब बताता हूं दोस्तों में इसके बारे में आप आपको कुछ फाइदे बताता हूं जो आप यह मेरा सिस्टम देख रहे हो सामने इसके मैं आपको कई फाइदे बताता हूं पहला कि आपको मिलेगी औरगेनिक 100% सबजीयां जो कि आपको मार्केट से पैसे बचाएगी आपका अच्छा स्वास्ते बचाएगी आपको हेल्दी होने से हेल्दी रखेगी और आपके समय बचाएगी मार्केट से आने जाने का औरगेनिक वेजिटेबल्स मिलेगी क्योंकि आपको पता नहीं है कि आप जो मार्केट से वेजिटेबल्स ला रहे हो वो औरगेनिक है कि नहीं है जो आपकी आँकों के सामने उग रही है उस प सब कुछ इसमें सबसे सुन्दर फूलों से भी ज्यादा सुन्दर यह हमारा रुप्टो फार्मेरिंग फार्मिंग पोर्टेवल सिस्टम लग रहा है इस तरह की सिस्टम की अने को और फाइदे हैं एक और दूसरा यह लीकेज प्रूप है इससे आपकी चट पर कोई भी सीलन जंजट नहीं है इसका पानी द्रेंझ होता है जो आप जहाँ पर फार्मिंग के उपर इसको इंस्टोल करवाया यह पूरा जिस रूम पर उसका टेमप्रेचर ऑटोमेटिकम कम हो जाता है जिससे की आपक़ एलेक्रिक्रियूटी बचेगे ज्यादा एक इससी कुलर नहीं चलेगा इसके आने को फाइद हो आपको कुछ इसके बाहने उपर चत पे आओगे काम करोगे कुछ सब्जियां तोड के लेके जाओगे और दूसरी बात आपके बच्चों को कुछ प्रैक्टिकली प्रोजेक्ट मिलेगा जिसमें उनको मालूम होगा कि किस तरह से सब्जियां जाती है गाउं से जुड़े हुए हालांकी और जो गाउं से जुड़े हुए खेतों से जड़े हुए उनको तो पता होता है लेकिन ज्यादा तर बच्चों को यह नहीं मालूम होता है तो उनको प्रोजेक्ट मिलेगा उनको सीखने को मिलेगा और नेचर से जुड़ा इस तरह का setup आप अपने आसानी से लगा सकते हैं और दोस्तों यह लगाना बहुत ही आसान है इसको जरूरी नहीं की यहीं पर है आप इसको दूसरी जगह भी रख सकते हैं कहीं पर भी jam न करें आपका वहां पर इस्टोल कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों इसके बारे में बात ह चाहता हूं जैसा कि आप हमारा केनों पी फ्रेम देख रहे हो यह लोए का फ्रेम है और नीचे वाला जो पांसो माइक्रोन का कंटेनर है ग्रीन वाला जो आपको दिख रहा है इसकी लाइफ पांस साल होती है लगबग यह आठ दस साल आराम से चलता है इसका जो ड्रिप सि कि यह लगबग यह लगबग आप आसानी से चाहिए है और यह ड्रिप सिस्टम है आराम से आप नलोन करोगे और पानी लगए इसी तरह और यह वेजीटेबल स्था आप अपने आसानी से घर पे उगा सकते हो और डेर सारी सब्जियां खा भी सकते हो और अपने यार दोस्त को मिलने वालों को किसी को भी गिप्ट में वेजिटेवस और गिनी दे सकते हो मेरी आसा है दोस्तों आपको मेरा वीडियो काफी अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा से भी इच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के रिलेटिव रिस्तेदार अब ले धन्यवाद अगर मेरा यह वीडियो आप कुछा लगे तो लाइक से सिस्क्राइब करना ना भूले थैंक यू सो मुझ